को और प्रेस की जिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस वीडियो में आपको बताने आलओ आपकी विंड़ोस 10 PC में मौजिना फायर फॉक्स में जो है दोस्तों यह जो न्यू प्राइवेट विंडो का जो आप्शन जो फीचर रहता है दोस्तों इसको कैसे पर्मिनेंटली डिसेवल कैसे रिमूब करते हैं इस विडियो को यहीं बताने आला तो इसके लिए आपको एक्स्टा एक्स्टेंजिन या फिर एक्स्टा और यहां पर उपर के सेट कुछ फाइल पाथ कॉपी है और पेस्ट करना आए तो जस्तों यहां पर देख सकते हैं पॉडिसिस पॉलिसिस के अंदर जो जो अगर आपके पास mozilla का folder नहीं है तो आपको create करना पड़ेगा तो जिस policy folder राइट किजिए select किजिए और यहां पर देख सकते हैं key वह select किजिए और यहां पर आपको एक folder create करना है अगर आपके पास folder available है तो आपको यह method follow किजिए तो यहां पर आपको mozilla का इस तरह से folder create करना है और इसे ऐसी फोल्डर पर राइट किलीक करना है सेम तिंग आपको करना है की सएलेट करना है अभी आप को फोलडर क्रेट करना है ऍपायं इस तरीे से और फिर से फॉल्डर की अभी इस इस time select करना है DWORT 32-bit value अगर आपका PC 64-bit है आपको वह select करना है 32-bit तो just select कीजिए और यहां पे आप राइट पैनल में देख सकते हैं एक फिर से new folder create होगा यह folder का नाम भी आपको rename करना है यह भी folder का नाम है वीडियो की निचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं कर सकते हैं तो just copy कीजिए और यहां पे paste कीजिए और इंटरेट कीजिए और फिर से उसी folder पर double click कीजिए दोस्तों और जस्ट यह by default इसका जो value data है जिरो रहता है उसको one करना है इस तरीके से और जस्ट ओके पर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों आप अपना फायरफॉक्स ब्रोजर भी मरतबा क्लोस कीजिए और फिर से उसको और यहां पर देख सकते हैं दोस्तों जो न्यू प्राइविट प्रोजिंग का ऑप्शन था अभी डिसेबल हो गया तो इस तरीके से दोस्तों आप इसली आपके विंडोस 10 PC में मौजला फायरफॉक्स ब्रोजर में से प्राइविट प्रोजिंग ऑप्शन फीचर को झाल